नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम कपिल सिक्का है, स्वागत है आपका study iq एजुकेशन प्लेटफॉर्म में। Most Important Current Affairs में एनवायरनमेंट के Current Affairs करेंगे, चलेंगे सेट 9 पे। अभी तक हम 8 सेट कर चुके हैं। टेक्निकली आपने देखा होगा जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं Prelims UPSC 2021 को लेके हम यहाँ सब डिस्कस करते जा रहे हैं। तो जुड़े रहिए हमारे साथ study iq पे विभिन्न माध्यमों से आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं। पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम चैनल @KapilLive से डाउनलोड कर सकते हैं। आप मुझे @KapilSikka ट्विटर हैंडल पे भी फॉलो कर सकते हैं। तो सबसे पहले न्यूज़ है global report on internal displacement. देखो, हमें सिर्फ इसमें काम का ये पढ़ना है कि कौन इसको रिलीज करता है। तो Norwegian refugee council internal displacement monitoring centre ने रिपोर्ट निकाली है। ये बात करते हैं इंटरनली डिस्प्लेस्ड लोगों की, यानी किसी भी रीजन से देश के अंदर कोई ह्यूमैनिटेरियन डिस्प्लेसमेंट होता है। तो कहा जा रहा है कि इंटरनल डिस्प्लेस लोग जो हैं 55 मिलियन दुनिया भर में पहुंच चुके हैं। रिकॉर्डेड डेटा है, शायद हो सकता है अनरिकॉर्डेड ज़्यादा हो, बट हमें यही याद रखना है कि 55 मिलियन लोग जो हैं उनका इंटरनल डिस्प्लेसमेंट हो चुका है। अब इस बार जो एनालिसिस किया गया उसमें यह कहा गया कि क्लाइमेट चेंज का क्या रोल है इस डिजास्टर डिस्प्लेसमेंट में। तो सबसे पहले बोला गया है कि एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स हैं, ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले करते हैं। फ्लड्स जिसमें आप देखेंगे, स्टॉर्म्स देखेंगे, ड्रॉट्स देखेंगे, इनका काफ़ी बड़ा रोल है। 98% जो टोटल डिस्प्लेसमेंट 2020 में किया गया था वो इसी क्लाइमेट चेंज की वजह से रजिस्टर किया गया है। साथ ही साथ कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक से एक प्रॉब्लम ये हो गई है कि जो रिस्पॉन्स है, जो हम बात बोले डिजास्टर रिस्पॉन्स है, वो डिले हो गया। तो डिलेड ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस आई है, डिस्प्लेस्ड पीपल को यहाँ पे फाइनेंशियल डिफिकल्टीज जो हैं वो फेस करनी पड़ रही हैं। दूसरा जो हमें टॉपिक करना है वो करना है इतात द्वार। अब देखो, आई टैट या फिर इतात द्वार, आई टैट मतलब इनकम टैक्स एपिलेट ट्रिब्यूनल। यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ लॉ क्या कह रहा है, हम एक ई फाइलिंग पोर्टल लेके आए हैं इनकम टैक्स अपील्स को फाइल करने के लिए। अगर आपके इनकम टैक्स को लेके कोई भी इश्यूज हैं तो आप डिजिटल मीडियम के थ्रू इनको फाइल कर सकते हैं। मिनिस्ट्री लॉ कह रहा है कि इससे क्या होगा, देखो एक्सेसिबिलिटी हो जाएगी, आप कंप्लेंट फाइल कर पाएंगे। आपको कोई भी अपील करना है, लेटर से आपको लगता है टैक्स ज़्यादा डिडक्ट हो गया है या आप इस टैक्स के लाइबल नहीं थे, आपने देना पड़ा आपको, तो इसको आप कंप्लेन कर सकते हो। एक्सेसिबिलिटी होगी, अकाउंटेबिलिटी होगी, ट्रांसपेरेंसी होगी। आई टैट का जो डे टू डे वर्किंग है उसको पब्लिकली एफिशिएंट बनाया जाएगा और साथ ही साथ एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी होगा। पेपर की बच जो इकोनॉमाइजेशन है वो होगा, पेपर की जो कॉस्टिंग है वो बचेगी, एनवायरनमेंट फ्रेंडली होगा। और अदरवाइज भी जो अपीलिंग का प्रोसेस है उसमें सरकार का जो खर्चा होता है और आपके जो आपको जो भी लिटिगेशन के को लेके जो टाइम आपको लगता है वो सारी चीज़ें बचेंगी। तो टाइम भी बचेगा, टाइम बचेगा तो गवर्नमेंट की कॉस्ट भी यहाँ पे बचेगी। तो यही है आई टेट ए द्वार। रेशनलाइजेशन किया गया है केसेस, कैसे केसेस का क्विकर डिस्पोजल होगा। तो देखिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है किसी भी आर्बिट्रेशन में, ठीक, किसी भी एडजुडिकेशन के मैटर में डिस्पोजल एक बड़ी प्रॉब्लम भारत में है। इतने नंबर ऑफ केसेस आते हैं कि उनको डिस्पोज होते होते बहुत टाइम लग जाता है, क्योंकि बर्डन जो है सरकारों पे वो बहुत हाई रहता है। तो ऐसे में जो डिस्पोजल की हम यहाँ पे बात करें तो अर्ली डिस्पोजल होगा, क्विकर डिस्पोजल होगा, तो चीज़ें जो हैं वो आपके लिए काफ़ी फेवरेबल हो जाएंगी। नेक्स्ट हमें जो टॉपिक करना है वो करना है mission innovation clean tech exchange. बात हो रही है मिशन इनोवेशन की। इस बार मिशन इनोवेशन में क्या आया, क्लीन टेक एक्सचेंज का मैकेनिज्म लेके आए हैं, जिससे आप देखेंगे कि हम जो क्लाइमेट फ्रेंडली टेक्निक्स को यहाँ इनोवेट कर पाएंगे। अब देखो करना क्या है, नेट जीरो समिट ने होस्ट किया था, इसको नेट जीरो समिट होस्ट हुई थी, चिली ने इस बार होस्ट किया था। तो एक हमारे लिए पॉइंट ये बन जाता है कि चिली ने क्या होस्ट किया था, नेट जीरो समिट को होस्ट किया था। अब इसमें हुआ क्या समझ लेते हैं एग्जैक्टली। ये एक ग्लोबल इनिशिएटिव है जो नेटवर्क करता है इंक्यूबेटर्स को, मतलब जो नई नई कंपनीज आ रही हैं, जो नए नए स्टार्टअप्स आ रहे हैं, इंक्यूबेशन जिनका हो रहा है, उनको नेटवर्किंग करते हैं, जिससे कि एक क्लीन एनर्जी इनोवेशन जो है दुनिया भर में आ सके। जब हम बात करते हैं इनोवेशन की तो हमें एनवायरनमेंट फ्रेंडली एनर्जी चाहिए होती है। जैसे अब आप देखेंगे सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी, इस तरह की जो नए एनर्जी मैकेनिज्म हैं ये काफ़ी ज़्यादा इनोवेटिव हैं और क्लीन एनवायरनमेंट की भी ये बात करते हैं। तो यहाँ पे ये जो नेटवर्किंग है ये एक तरह का एक्सपर्टाइज प्रोवाइड प्रोवाइड करेगा और मार्केट इंसाइट्स प्रोवाइड करेगा नई टेक्नोलॉजीज़ को कि उनको ग्लोबली अचीव किया जा सके। थोड़ा सा जान लेते हैं मिशन इनोवेशन क्या है। देखो मिशन इनोवेशन एक एक्शन ओरिएंटेड ग्लोबल इनिशिएटिव है। आइडिया बस ये है कि क्लीन एनर्जी सॉल्यूशंस को दुनिया भर में देना। देखो वेस्टर्न कंट्रीज तो अब अपने टारगेट्स को मीट करने की बात कर रही हैं, अंडर डेवलप्ड कंट्रीज ये कह रही हैं कि हम टारगेट इसलिए नहीं मीट कर पा रहे क्योंकि हमारे यहाँ अभी टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस नहीं है, प्लस हमें अभी डेवलपमेंट को भी नज़रअंदाज नहीं करना। तो ऐसे में एक इंटरनेशनल कोऑपरेशन अगर होगा ना कंट्रीज के बीच में, तो हम इसको ईजिली और जल्दी से अचीव कर पाएंगे। 24 कंट्रीज जो हैं वो और यूरोपियन यूनियन पूरा, याद रखिएगा कि मिशन इनोवेशन में ये सारे मेंबर्स हैं। इंडिया इसका फाउंडिंग मेंबर है। इंडिया हमेशा से देखो इंडिया के कमिटमेंट्स रहे हैं कि हम क्लाइमेट सस्टेनेबिलिटी की बात करेंगे, सस्टेनेबल एनवायरनमेंट बनाएंगे, सस्टेनेबल डेवलपमेंट करेंगे, इसलिए हम अपने एसडीजीज को भी काफ़ी सीरियसली ले रहे हैं। इसके लिए हमने पहले भी डिस्कस किया था कि नीति आयोग एक रिपोर्ट कार्ड लेके आया है कि कैसे स्टेट्स एसडीजीज को लेके परफॉर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पे इंडिया फाउंडिंग मेंबर है और इंडिया कमिटेड है कि हम यहाँ पे मिशन इनोवेशन के चलते क्लीन एनर्जी को सपोर्ट करेंगे। अब प्राई ये आया कहाँ से, याद होगा आपको, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट 2015 में यूनाइटेड नेशन क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस से लाया गया था। इसमें जो मेंबर कंट्रीज होंगे वो इनोवेशन को ट्रैक कर सकते हैं, इन्वेस्टर्स को इनवाइट कर सकते हैं, इनोवेटर्स से मिल सकते हैं, एंड यूजर्स से मिल सकते हैं, मतलब आप जो प्रोडक्ट है वो आपके घर तक पहुंचा सकते हैं। टेक्नोलॉजीज जो हैं वो एक्सेलरेट करेंगी और मार्केट जो है वो अकॉर्डिंगली रिस्पॉन्ड करेगा।
अच्छा, अब ये समिट में हुआ क्या? हमने देखा चिली समिट हुई, इसमें 2.0 लॉन्च किया गया, इसलिए हम इसकी बात कर रहे हैं। वैसे तो 2015 का है, लेकिन 2021 में इसको डिजिटली 2.0 लॉन्च किया गया है। अभी 2.0 क्या कर रहा है? कैटलाइज कर रहा है। पहले तो क्या हुआ था, इन्वेस्टमेंट की बात हुई थी, 2.0 में कैटलाइज मतलब फास्ट ट्रैक करो क्लीन एनर्जी को, रिसर्च डेवलपमेंट को, अफोर्डेबल क्लीन एनर्जी को, इनको फास्ट ट्रैक करो और 2030 तक दुनिया को एक क्लीन एनर्जी सॉल्यूशन जो है वो दो, मतलब सारी कंट्रीज को यहाँ पे बेनिफिट होना चाहिए। जितने भी पेरिस अग्रीमेंट गोल्स थे वो भी यहाँ एक्सेलरेट हो रहे हैं। तो किसी भी तरह का अगर स्टेटमेंट आ जाता है एमसीक्यू में कि 2.0 क्या कर रहा है, तो आप बता देना 2.0 पेरिस एग्रीमेंट गोल्स को भी यहाँ पे जो है वो फर्दर एक्सेलरेट कर रहा है। Next topic will be doing is AIM I LEAP, ठीक है। तो इसमें innovative leadership for entrepreneurial agility and profitability initiative है। जानते हैं एग्जैक्टली क्या होता है? अटल इनोवेशन मिशन के बारे में आप लोगों ने देखा ही होगा, उसको भी डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे फर्स्ट फिनटेक कोहोर्ट जो है एम आई लीप, इसको अभी कंक्लूड किया गया था। आइडिया बस ये, कंट्री में जितने भी टेक स्टार्टअप्स हैं जो फिनटेक की तरफ फोकस कर रहे हैं, जैसे हम, हम पेटीएम की बात करें, हम भारत पे की बात करें, तो ये वो सब फिनटेक को एक्सेलरेट करने की यहाँ पे बात करता है। तो देखिए, जैसे कि आपको पता है कि इंडिया में एक इनोवेशन का कल्चर इनोवेट करने के लिए नीति आयोग काफ़ी लंबे समय से लगा हुआ है, तो उसी के चलते एम एक उसका प्रोग्राम है अटल इनोवेशन मिशन। आइडिया बस यही है कि देश में इनोवेशन को बढ़ाएं और साथ ही साथ एंटरप्रेन्योरशिप को भी बढ़ावा दिया जाए। ऑब्जेक्टिव यहाँ पे है कि आप टेक्नोलॉजी स्टार्टअप्स को इनवाइट करिए जो इस तरह के रेंज और फंक्शंस में काम कर सके, जिनके रेंज ऑफ फंक्शंस इतने ब्रॉड हो, सॉल्यूशंस दे सके, कॉर्पोरेट सेक्टर को इनोवेटिव टीम बिल्डिंग कर सके, मार्केट को एक एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड कर सके। अगला टॉपिक जो हमें करना है वो करना है एनफोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट्स पोर्टल। इसको एनफोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट पोर्टल को डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने लॉन्च किया। याद रखिएगा, डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस ने एनफोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट पोर्टल को लॉन्च किया है। आइडिया बस यही है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में और कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट को इम्प्रूव करने में इसका काफ़ी ज़्यादा भागीदारी बताई जा रही है। अब यहाँ पे हम सोर्सेज की बात करें कि सोर्सेज क्या-क्या हैं। आप देखें कि अगर ऐसी कोई भी इंफॉर्मेशन है, लेजिस्लेटिव इंफॉर्मेशन है, पॉलिसी रिफॉर्म्स हैं, इन सब के लिए इसको एनहेंस किया जाएगा। जब हम बात करें कि इंडिया में एनफोर्सिंग कॉन्ट्रैक्ट्स को लेके हमारी रैंकिंग क्या थी, तो इंडिया बहुत अच्छी अच्छी रैंकिंग यहाँ पे नहीं दिखा पा रहा। बहुत सारी कंपनीज इसलिए इंडिया नहीं आना चाहती क्योंकि वो जो भी कॉन्ट्रैक्चुअल ऑब्लिगेशन के साथ इंडिया में आती हैं वो एनफोर्स नहीं हो पाता। यहाँ का जुडिशियल प्रोसेस बहुत स्लो हो जाता है, आर्बिट्रेशन का मेथड बहुत ही ऑब्सोलीट हो जाता है, इसके चलते कंपनीज यहाँ पे इन्वेस्ट नहीं करना चाहती। आप याद रखिएगा, किसी भी कंट्री का जुडिशियल एनवायरनमेंट भी इस बात को डिसाइड करता है कि वहाँ पे कितने स्टार्टअप्स आएंगे या फिर कितनी एफ डी आईज वहाँ पे आएंगी। अब इससे देखो क्या होगा, इससे एक ईजी एक्सेस मिल जाएगा लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन में कमर्शियल केसेस को लेके, पूरा डेटाबेस ही एक तरह से क्रिएट करेगा और डेडिकेटेड कमर्शियल कोर्ट्स का दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, कोलकाता का डेटा आप इस पर सर्च कर पाएंगे। तो ये साथ ही साथ एक रिपोजिटरी की तरह एक्ट करेगा जिसमें कमर्शियल लॉस को रेडिली रखा जाएगा। लेटेस्ट से आपको भारत में आना है तो आप इस पोर्टल के थ्रू आप समझ पाएंगे, पढ़ पाएंगे कि क्या क्या लॉज इंडिया में हमें क्या क्या ऑब्लिगेशंस रखने हैं, कैसे कैसे ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में डील किया जाता है। तो कोई भी कंपनी आने से पहले अगर इस पोर्टल को स्टडी कर लेती है तो उसको एक एनफोर्स या कॉन्ट्रैक्ट एनफोर्समेंट का सिनेरियो क्लियरली समझ में आ जाएगा और उन बातों को ध्यान में रखते हुए वो अपने इन्वेस्टमेंट के डिसीजंस को यहाँ पे ले सकती है। आगे हमें करना है इंटरनेशनल मैरीटाइम सर्विस क्लस्टर। जैसे कि आप जानते हैं भारतमाला प्रोजेक्ट हुआ या फिर मैरीटाइम कनेक्टिविटी हुई इंडिया की बेटर करनी है, तो गुजरात मैरीटाइम बोर्ड ने क्या किया, IMSC करके एक सेटअप किया है क्लस्टर को गिफ्ट सिटी में। गिफ्ट सिटी जैसे कि आपने देखा, अब यहाँ पे गिफ्ट सिटी में क्या होगा, गुजरात में गांधीनगर में ये एक एक पूरा क्लस्टर डेवलप किया जाएगा जिससे मैरीटाइम सर्विसेज कंसोलिडेटेड एक जगह से इंटीग्रेटेड मैनर में प्रोवाइड की जा सके। अब गिफ्ट सिटी क्या है, इंडिया का only approved international financial service centre है। ये गांधीनगर गुजरात में लोकेटेड है और कहा जाता है कि इसका जो स्टेट ऑफ आर्ट टेक्नोलॉजी है, स्टेट ऑफ आर्ट इसका फ्रेमवर्क है, वो काफ़ी ज़्यादा इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज को प्रोवाइड करता है। तो एक नया हब, मुंबई जो एक फाइनेंशियल कैपिटल थी उससे हट के एक नया हब यहाँ पे डेवलप किया जा रहा है। अच्छा, इसमें हम देखेंगे कि एग्जैक्टली ये मैरीटाइम सर्विस क्लस्टर देगा क्या। देखो, ये आपको एक डेडिकेटेड इकोसिस्टम देगा जिसमें port, shipping, logistic service providers, government regulators सब एक जगह पे इंटीग्रेट हो जाएंगे। आप यहाँ से सर्विसेज अपनी अवेल कर सकते हैं और यहाँ पे सर्विसेज स्टैब्लिश भी की जा सकती हैं। देखो, होता क्या है, जब भी हमारे पोर्ट या बाकी सर्विसेज इंटीग्रेटेड होती हैं तो कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ जाता है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस बढ़ जाता है, सेल्फ सफिशिएंसी जो है सेक्टर की वो इंक्रीज हो जाती है और जो गवर्नमेंट की अर्निंग्स हैं या फिर गवर्नमेंट को रेवेन्यूज़ मिलेंगे मिलेंगे प्राइवेट अर्निंग्स जो हैं वो भी मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है, ऐसे में कंट्री में आने वाली एफ डी आईज जो हैं वो मल्टीफोल्ड इंक्रीज हो जाएंगी। तो ये सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। अच्छा, इसके बाद चलते हैं ITU global cyber security index 2020 की रैंक आ गई है और इंडिया को टॉप 10 रैंकिंग में रखा गया। अब इंडिया टॉप 10 में आ गया ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी इंडेक्स में, इसको ITU लेके आता है, इंपॉर्टेंट बात है। 37 प्लेसेस इंडिया ऊपर आया, तो इंपॉर्टेंट बात हो जाती है यहाँ पे कि साइबर सेफ्टी पैरामीटर्स में इंडिया ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। तो 194 में से इंडिया टेंथ रैंक में आ गया है, चाइना और पाकिस्तान से आगे निकल गया है। GCI को लाता कौन है? GCI को international telecommunication union, United Nation की एजेंसी है जो इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज़ के लिए काम करती है। ये एक रैंकिंग लेके आती है। पांच पिलर्स पे हैं इंडिया ने लीगल मेजर्स में, टेक्निकल मेजर्स में, कैपेसिटी बिल्डिंग मेजर्स में, ऑर्गेनाइजेशनल और कोऑपरेशन के मेजर्स में अच्छा परफॉर्म किया है। और अगर आप बात करें एशिया पैसिफिक की तो इंडिया फोर्थ रैंकिंग में है, यूएस फर्स्ट है, देन यूके है। आप सोचिए इस तरह की कंट्रीज़ के साथ अब इंडिया आता जा रहा है। तो हो सकता है ऐसे में अगर कोई टॉपिक में हम मार्क करें कि टेंथ रैंक इंडिया की है या टॉप टेन में इंडिया आया है तो आपको लगे कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा, बट हाँ ऐसा ही है, इंडिया ग्लोबल साइबर सिक्योरिटी में टॉप टेन टेन रैंकिंग में आ गया है। नेक्स्ट देखते हैं अग्नि प्राइम के बारे में। ये भी न्यूज़ थी, आप जैसे देख रहे हैं जून थर्टी की। अब अग्नि प्राइम में क्या हुआ, एक नया मिसाइल का एक नया मिसाइल डेवलप किया गया। ये इंडिया की न्यूक्लियर आर्सेनल को बढ़ा रहा है। अब क्यों इंपॉर्टेंट है ये देख लेते हैं। देखो, इंडिया की न्यूक्लियर आर्सेनल बढ़ रही है, नई मिसाइल है और सबसे बड़ी बात है कि ये कैसे काम करेगी न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल और क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है। इसको लाया कौन है? इंडिजिनस। सबसे पहली बात है कि डीआरडीओ ने इसको टेस्ट किया है। अग्नि प्राइम एडवांस वर्जन है अग्नि वन का। अग्नि प्राइम क्या है? शॉर्ट रेंज है, बैलिस्टिक मिसाइल है, हज़ार किलोमीटर से पंद्रह सौ किलोमीटर की रेंज है। एडवांस फीचर्स हैं इसमें एजिलिटी और रोड मोबिलिटी की। ये लगभग एक हज़ार किलो का न्यूक्लियर वॉरहेड ला सकता है। तो समझ सकते हैं ना कि इंडिया के बाउंड्रीज या फिर इंडिया के जो बॉर्डर्स हैं कितनी ईजिली ये कवर कर सकती है। सबसे बड़ी बात बस ये है कि ये इसका जो डाउट स्टेज मिसाइल है वो लाइटर होगा और स्लीकर है, तो सॉरी डबल स्टेज जो इसका मिसाइल है वो लाइटर है और स्लीकर है, यानी अग्नि वन से एडवांस वर्जन में है। तो आप कह सकते हैं कि जितना लाइटर मिसाइल होगा उतना उसका जो रेंज है वो बढ़ जाता है, उतनी उसकी एजिलिटी जो है वो बढ़ जाती है। शॉर्ट रेंज है, सबसे बड़ी बात है अग्नि को याद रखना, Agni is surface to surface, ठीक है। तो आग जो है ज़मीन पे जलती है, तो ऐसे याद रख सकते हैं सरफेस टू सरफेस ये मिसाइल है, लेकिन न्यूक्लियर है और बैलिस्टिक है। सबसे बड़ी बात इसकी रेंज काफ़ी है। शॉर्ट रेंज के नाम पे भी 1500 किलोमीटर तक ये जा सकती है। अब बात कर लेते हैं पिछले तीन चार महीने की कुछ मिलिट्री एक्सरसाइजेस की। इंडिया थाई का एक कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल आया है इंडिया थाईलैंड का, इसको इंडिया थाई कॉर्पैट कहते हैं। ये इंडियन नेवी और रॉयल थाई नेवी ने कंडक्ट किया था इंडिया थाईलैंड के ने मिल के अंडमान सी में, ठीक है। एक बाई एनुअल एक्सरसाइज है, दो साल में एक बार होती है, 2005 से चलती आ रही है। देखो जैसे कि आप देख रहे हैं कि दोनों का एक इंटरेस्ट है इंडियन ओशन में, दोनों कंट्रीज़ का, और चाइना की बढ़ती प्रेजेंस है, तो दोनों उसको केटर करना चाहते हैं। प्लस इंडियन ओशन एक नया हब बन चुका है ग्लोबल ट्रेड का, थाईलैंड के बॉर्डर्स के आसपास से होते हुए निकलता है ग्लोबल ट्रेड। तो इंडिया और थाईलैंड दोनों ही अब यहाँ पे अपनी पकड़ बनाए रखना चाहते हैं और साथ ही साथ मिल के काम करना चाहते हैं स्ट्रैटेजिकली। दूसरा है इंडिया यूनेफ फोर। अब ये यूनेफ फोर क्या है? ये यूनाइट यूरोपियन नेवल फोर्स है। इंडियन नेवी के साथ इन्होंने एक ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइज किया। कहाँ किया? गल्फ ऑफ अदन में, ठीक है। मुझे बताओ जल्दी से गल्फ ऑफ अदन कहाँ पे है, बहुत इंपॉर्टेंट है, न्यूज़ में रहता है। इसको गल्फ ऑफ बरबरा भी कहते हैं। अब ये डीप वाटर गल्फ है यमन के नॉर्थ में, इसके नॉर्थ में यमन है और अरेबियन सी इसके ईस्ट में है, जिबाउटी इसके वेस्ट में आपको अफ्रीकन कॉन्टिनेंट पे दिखेगा, सोमालिया इसके आपको साउथ में दिखेगा। तो अब आप लोकेट कर सकते हो गल्फ ऑफ अदन कहाँ है, क्यों इंपॉर्टेंट है, पायरेसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसे में यहाँ पे इंडिया और यूरोपियन यूनियन अगर इस तरह की एक्टिविटीज, इस तरह की मेडन ज्वाइंट नेवल एक्सरसाइजेस कर रही हैं, तो इससे एक मैसेज चला जाता है आसपास के डीस्टेबलाइज नेशंस को कि ये जो पैसेज है ये सेफ है और हमारी ग्रिप में है, क्योंकि इस पैसेज का सेफ रहना बहुत ज़रूरी है। वर्ल्ड ट्रेड के लिए ये इस पैसेज काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे चलते हैं ऑपरेशन सागर आरक्षा। अब सागर आरक्षा इंडिया और श्रीलंका के बीच में किया गया। क्या है बेसिकली? ये एक रिस्पॉन्स है पोटेंशियल एनवायरनमेंट डेंजर का, ठीक है।
तो यहाँ पे आपने देखा कि एक मेजर फायर हुई थी केमिकल लेडन कंटेनर पे एम वी एक्सप्रेस पर्ल, जो कोलंबो पे एंकर्ड था। तो इंडिया और श्रीलंका ने मिलकर इसको इसको रिस्पॉन्ड किया। नेक्स्ट हमें देखना है वर्ल्ड एनर्जी इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2021 की। कहा जा रहा है कि रिन्यूएबल्स जो हैं वो आने वाले समय में इन्वेस्टमेंट को भी डोमिनेट करेंगे पावर जनरेशन में। ऑब्वियसली बात है सत्तर परसेंट जो है टोटल यूएसडी का लगभग न्यू जनरेशन कैपेसिटी में 530 बिलियन अगर खर्च हुआ तो उसका सत्तर परसेंट दो हज़ार इक्कीस में न्यू जनरेशन या रिन्यू एनर्जी में खर्च हो रहा है। अपस्ट्रीम इन्वेस्टमेंट जो है ऑयल और गैस में वो भी बढ़ रही है दस परसेंट, बट स्टिल रिन्यूएबल जो रिसोर्सेज हैं वो ज़्यादा सॉर्ट आफ्टर हैं। ग्लोबल एमिशन जो है वो भी लगभग 1.5 बिलियन टन बढ़ने वाला है, तो इसके लिए चीज़ें इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। चलते हैं कुछ इंडिया की एनवायरमेंटल न्यूज़ पे। आसाम की एक न्यूज़ आ रही है कि फायर थी ऑयल पाइपलाइन में, कहाँ पे थी? देहिंग पटकई नेशनल पार्क। तो ये फायर भी न्यूज़ में थी और देहिंग पटकई नेशनल पार्क भी न्यूज़ में। तो बात करते हैं देहिंग पटकई नेशनल पार्क की। आसाम गवर्नमेंट ने इसको अपना सेवेंथ नेशनल पार्क डिक्लेयर कर दिया स्टेट का। जानते हैं देहिंग पटकई के बारे में एग्जैक्टली कहाँ पे है, बाकी छः पार्क कौन से हैं और क्या क्या यहाँ की फ्लोरा और फौना की इंपॉर्टेंस है। इसको वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 और स्टेट के सेक्शन 35 सेंट्रल सेक्शन गवर्नमेंट के एक्ट में इन दोनों इसको नेशनल पार्क जो है वो डिक्लेयर किया जा चुका है। अब क्या एग्जैक्टली इसका है, कहा जा रहा है लास्ट रिमेनिंग स्ट्रेच है असम वैली का, जो ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट है, मतलब जो उस एरिया के ट्रॉपिकल वेट एवरग्रीन फॉरेस्ट है उसमें लास्ट में फॉल करता है। फर्दर हम देखेंगे कि ये लोकेटेड कहाँ है, डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट के लगभग ईस्ट में आपको दिखेगा। अभी मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। इसके आसपास आप देखेंगे कि बाकी फॉरेस्ट भी है, जैसे वेस्टर्न ब्लॉक में आप देखेंगे रिजर्व फॉरेस्ट है, देन दिरक बुरी दिहिंग रिवर्स है, स्ट्रेचेस जो है आसपास में काफ़ी ज़्यादा ग्रीन है। तो ये जो अपार्ट फ्रॉम देख जो देहिंग पटकई रिजर्व है, एलिफेंट रिजर्व है, ये होम है इंपॉर्टेंट स्पीशीज जैसे कि टाइगर, चाइनीज पेंगोलिन, पेंगोलिन बहुत न्यूज़ में था इसलिए पूछा जा सकता है इस बार, slow loris, clouded leopard etcetera यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। हाईएस्ट कंसंट्रेशन है rare endangered white winged wood duck की, तो इंपॉर्टेंट हो जाता है वाइट विंग्ड वुड डक यहाँ पे रेयर है, रेयर है और एंडेंजर्ड है और आपको यहाँ मिलेगी। साथ ही साथ आप देखें गवर्नमेंट ने रेमोना रिजर्व फॉरेस्ट को भी यहाँ पे कोकराझार में नोटिफाई किया है, पहले कर चुके थे। अब वहीं आप देखेंगे पिप्सू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है भूटान में, इसके बक्सा टाइगर रिजर्व है, मानस है, ये सारी चीज़ें आपको मतलब ये एरिया जो है वो दिखेगा कि म्यांमार बॉर्डर भी बहुत पास में है और नॉर्दर्न में भी काफ़ी फ्लोरा एंड फौना है, सदर्न में भी फ्लोरा एंड फौना है, वेस्टर्न एरियाज में भी फ्लोरा फौना है। गोल्डन लंगूर देखेंगे, क्लाउडेड लेपर्ड देखेंगे, इंडियन गौर देखेंगे, ये सब यहाँ पे इंपॉर्टेंट मिल जाएंगे। अच्छा, इसके अलावा देखेंगे पांच पुराने कौन कौन से थे, काजीरंगा सबसे पुराना, मानस, नमेरी, ओरांग और दिब्रू साइखोवा, ये पुराने पांच चलते आ रहे हैं। काजीरंगा और मानस के बारे में आपको पता ही होगा, ये यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट है। यहाँ पे आपको नमेरी ओरांग के साथ साथ टाइगर रिजर्व्स भी आपको यहाँ पे मिलेंगे। असम जो है अब थर्ड मोस्ट आप देखेंगे नेशनल पार्क्स असम के पास हैं, तो ये भी पूछा जा सकता है कि कंट्री में सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क्स कहाँ हैं, मध्य प्रदेश में बारह, देन उसके बाद दूसरे जो हैं वो अंडमान निकोबार में नौ और असम में सातवां भी आ गया, छः थे और प्लस वन, तो छः सात अब यानी कहा जा सकता है कि स्टेट में highest number, third highest number of national parks आपको दिखेंगे। तो ये आप लोकेशन देख रहे हैं कि ये एरिया जो है ये आपको नागा बॉर्डर पे मिलेगा। इसके साथ आप देखेंगे इधर अरुणाचल प्रदेश है, ये म्यांमार बॉर्डर है फार्दर, और नॉर्दर्न एरिया में भी आपको इधर दिखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट रिजर्व और नेशनल पार्क। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ हो जाती है। इसके अलावा आगे चलते हैं, एक और एनवायरनमेंट की न्यूज़ है, लीफ कोलिशन ने प्रपोज किया है फॉरेस्ट को सेव करने के लिए, ठीक है। तो लीफ का जो कोलिशन है उसका प्रपोजल क्या है कि इंडिजिनस लोगों को और फॉरेस्ट को कैसे हम प्रोटेक्ट करें। तो लीफ कोलिशन क्या है पहले ये देख लेते हैं। तो इनिशियल ग्रुप है गवर्नमेंट नॉर्वे यूएस यूके ने, और साथ ही साथ आप देखेंगे लीडिंग कंपनीज अमेजॉन नेस्ले ने मिलकर इसको लॉन्च किया था। आइडिया बस यही था, फाइनेंस को मोबिलाइज करना है ट्रॉपिकल फॉरेस्ट के प्रोटेक्शन के लिए। तो बहुत इंपॉर्टेंट बात हो जाती है। लीफ का मतलब क्या है ये समझ लेते हैं, lowering emissions by accelerating forest finance. Coalition aim करता है एक बिलियन के फाइनेंस पे और ट्रॉपिकल एरियाज को यहाँ पे और सब ट्रॉपिकल फॉरेस्ट को यहाँ पे प्रोटेक्ट करने की बात करता है। आइडिया क्या है कि रैपिडली आपको एमिशंस को रिड्यूस करना है, डिफॉरेस्टेशन को रैपिडली यहाँ पे रिड्यूस करना है। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात आती है कि यहाँ पे एक्सपेक्टेड है कि प्राइवेट एफर्ट्स जो हैं उनको बढ़ाया जा सके, नेशनली डिटरमाइंड कॉन्ट्रीब्यूशंस जो हैं पेरिस एग्रीमेंट के उन पे फोकस किया जा सके, साथ ही साथ एमिशन जो है डिफॉरेस्टेशन के और फॉरेस्ट डिग्रेडेशन मैकेनिज्म के रीड का जो है उसको भी यहाँ पे फोकस किया जाएगा, रीड रीड प्लस इसको भी फोकस किया जाएगा। अब इससे क्या होगा, देखो जितने ज़्यादा एमिशंस कम होंगे उतना लोकल कम्युनिटीज इंडिजिनस पीपल जो है वो बेटर सस्टेनेबल लाइफ स्टाइल को जी पाएंगे। चाइना पहला है जिसने first batch of foreign foreign sorry forest carbon credit को इशू किया है। अभी क्या है, कार्बन क्रेडिट स्टैम्प्स हैं जो मार्केट में कार्बन एमिशंस को सेट ऑफ करने के लिए, आपको याद होगा कि कार्बन एमिशन को सेट ऑफ करने के लिए इस तरह की टेक्निक्स जो हैं वो यूज़ की जाती हैं। कार्बन क्रेडिट्स भी उसमें से एक इंपॉर्टेंट टेक्निक है। तो सिमिलरली चाइना ने भी फॉरेस्ट कार्बन क्रेडिट स्टैम्प्स को मार्केट में इशू करना शुरू किया, तो जो कंपनी एमिशंस को मीट नहीं कर पाती है वो वो बेसिकली उनको सेट ऑफ कर लेती है क्रेडिट स्टैम्प्स को खरीद के। तो फॉरेस्ट कार्बन क्रेडिट स्टैम्प्स क्या हैं, परमिट्स हैं कंपनीज के लिए कि वो सर्टेन लिमिट की कार्बन डाइऑक्साइड को यहाँ पे एमिट कर सकती हैं। सबसे बड़ी बात है जितने भी अर्न किए जाते हैं उतने एडिट फॉरेस्ट एरियाज जो हैं वो कन्वर्ट कर दिए जाते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। अच्छा, इसके अलावा आप देखेंगे कि चाइना का जैसे मैंने आपको बताया पहला तो है ही है साथ ही साथ, और इसके इम्पॉर्टेंट बात क्या है कि जितना भी कन्वर्जन यहाँ पे हो रहा है ये कोलेट्रल की तरह भी सर्व करता है। मतलब अगर आपके पास क्रेडिट्स हैं तो आप बैंक से लोन भी ले सकते हैं, बैंक से आप क्रेडिट भी ले सकते हैं। बहुत पोटेंशियल है चाइना के स्पीकिंग कार्बन एमिशन में, और कहा जा रहा है कि चाइना ने अनाउंस कर दिया है कि कार्बन एमिशन को वो पीक कर जाएंगे 2030 से, और उसके बाद वो एक डिक्लाइन की तरफ आएंगे 2060 में वो नेट ज़ीरो को अचीव कर लेंगे, जिसे आप कार्बन न्यूट्रलिटी कहते हैं। अच्छा, नेट ज़ीरो का मतलब ये नहीं होता कि कोई कार्बन एमिशन नहीं होगा। कार्बन न्यूट्रलिटी का मतलब होता है कि let us say 1 kilogram of carbon अगर कार्बन डाइऑक्साइड अगर यहाँ पे एमिट होता है तो उसी को 1 किलोग्राम को आपको सेट ऑफ करना है through various mitigation techniques, carbon sinks, इस तरह से फॉरेस्ट, फॉरेस्टेशन, एफॉरेस्टेशन से आपको सेट ऑफ करना पड़ेगा। नेक्स्ट जो है एग्रीकल्चर की न्यूज़ है। असम में पहला जेनेटिकली मॉडिफाइड रबर प्लांट आ गया है, ठीक है। तो प्लांटेड रबर जो है जेनेटिकली जीएम रबर जो है वहाँ पे स्टार्ट हो गया है। अब world's first GM rubber plant जो है वो उसको प्लांट किया गया असम में, ठीक है। अब क्या एग्जैक्टली इसका है जीएम रबर प्लांट, ये पहली तरह का है अपना, ये साइंटिफिकली डेवलप किया गया है नॉर्थ ईस्टर्न कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए और वहाँ की क्लाइमेटिक कंडीशंस को ध्यान में रखते हुए। अब यहाँ पे एडिशनल कॉपीज जो थी जीन एम एस एम एन सोड की, यानी मैग्नीज और सुपर सुपर ऑक्साइड डाई डिसम्यूटेस की, इसको इंसर्ट किया गया, जिससे इसमें कुछ जेनेटिक चेंजेस किए गए। तो जेनेटिक जीन एडिटिंग की गई और जीन एडिटिंग के चलते ये जो पूरा का पूरा सिनेरियो है आपका जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स का, वो अचीव किया जा रहा है। तो ये क्या एग्जैक्टली है कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि सीवियर कोल्ड कंडीशंस में जी पाएगा। जैसे आप नॉर्थ ईस्टर्न क्लाइमेट देखते हैं, काफ़ी ज़्यादा सीवियर कोल्ड हो जाता है, कभी रेनफॉल बहुत हाई हो जाता है, तो इस तरह के कंडीशंस में यहाँ पे जी पाएगा विंटर में, और इससे क्या होगा, इसकी ग्रोथ जो है वो बेटर मिलेगी और कार्बन की सॉरी रबर की, I am so sorry, rubber की जो प्लांटेशन है वो अल्टीमेटली बढ़ेगी। जब रबर का प्लांटेशन बढ़ेगा तो ऑटोमेटिकली आपको दिखेगा कि जो <clears throat> फार्मर की इनकम है वो बढ़ेगी। अगर हम बात करें नेचुरल रबर रबर की, तो नेचुरल रबर को ना आप नॉर्थ ईस्ट में कभी ग्रो कर नहीं सकते, ठीक है, क्योंकि नेचुरल रबर के लिए आपको ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए। ये आपको कहाँ मिलता है, अमेजॉन फॉरेस्ट दिखेंगे आपको, थाईलैंड के फॉरेस्ट दिखेंगे, जहाँ पे आपको ये नेचुरल रबर ग्रो होता हुआ दिखेगा। तो कोल्डर कंडीशंस के लिए तो सूट ही नहीं किया गया। तो यही एक रीज़न है कि जेनेटिकली मॉडिफाई करके इसको नॉर्थ ईस्ट जैसे एरियाज में, हो सकता है आने वाले टाइम में इस तरह के मॉडिफिकेशन के चलते आपको लद्दाख में रबर का फार्मिंग होता हुआ दिखे। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं इस तरह की। और साइंटिफिकली आप हमेशा हम कहते हैं कि साइंटिफिक इंट्रूजन साइंटिफिक इंट्रूजन के साथ, साइंटिफिक एक्सपेरिमेंटेशन के साथ आप अपनी फार्मिंग को बहुत बेटर कर सकते हैं। तो अब ये कौन इसको डेवलप कर रहा है? Kerala based rubber research institute of India. तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है कि rubber research institute of India कहाँ पे है, तो rubber research institute of India आपका केरला में स्टैब्लिश्ड है। तो इतना ही जानना था हमें इन सब न्यूज़ के बारे में। हम सेट टेन में फिर मिलेंगे, आगे के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करेंगे। जुलाई की ऑलमोस्ट हमने न्यूज़ यहाँ कवर कर ली है, तो देख लेंगे। और दो तीन सेट में, चार सेट में हम पूरा जो है आपका अप्रैल, मई, जून, जुलाई की जो बची हुई न्यूज़ है वो सब कवर करके चलेंगे। आशा करता हूँ टॉपिक्स आपको समझ में आ रहे होंगे। मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए good bye, take care and God bless you all.